Hello hello mic check one two three.
आज की ताजा खबर।
अभी अभी हमें न्यूज मिली है कि आज chemistry क्लासेस में बैलेंसिंग के बारे में चर्चा होने वाली है। अब देखना ही होगा कि आज यहाँ पे कौन सी इक्वेशन प्रेजेंट रहती है। हमारे रिपोर्टर वहाँ पे पहुँच चुके हैं। आइए हम ले चलते हैं आप सबको chemistry क्लासेस में।
आप सब देख रहे हैं सीधा लाइव प्रसारण chemistry क्लासेस से। अभी कुछ ही देर में हम आपको दिखाएँगे कि आज यहाँ पे कौन सी इक्वेशन को बैलेंस किया जाएगा।
Five, four, three, two, one.
और यहाँ पे इंतजार खत्म होते हुए आप देख सकते हैं कि इक्वेशन हमारे बीच आ चुकी है। ध्यान से देखिए इनको, ये वही इक्वेशन है जिनकी लाइफ अनबैलेंस है। आज chemistry क्लासेस चैनल की हेल्प से हम इनकी लाइफ को बैलेंस करेंगे।
Welcome to my channel chemistry classes. शुरू करते हैं इक्वेशंस को बैलेंस करना। और ये रही आज की फर्स्ट इक्वेशन। यहाँ पे देखो बच्चों, एक सिल्वर एटम लेफ्ट में और एक सिल्वर एटम राइट में, मतलब सिल्वर बैलेंस है। और क्लोरीन यहाँ सिर्फ एक और यहाँ पे दो, मतलब क्लोरीन बैलेंस नहीं है। अब उससे बैलेंस करने के लिए हम यहाँ पे दो रखेंगे। जैसे ही हम दो को डालते हैं, क्लोरीन तो बैलेंस हो गया, लेकिन सिल्वर अनबैलेंस हो गया। अब उससे बैलेंस करने के लिए हम यहाँ पे दो रखेंगे। अब सिल्वर भी बैलेंस है। अब वापस चेक करते हैं बच्चों, दो सिल्वर लेफ्ट में और दो सिल्वर राइट में, दो क्लोरीन लेफ्ट में और दो क्लोरीन राइट में। अब इक्वेशन बैलेंस है। 2AgCl gives 2Ag plus Cl2. Final balanced equation. अब बढ़ते हैं आगे आज की दूसरी इक्वेशन की ओर। और ये रही वो दूसरी इक्वेशन। आज इस इक्वेशन को हम हिट एंड ट्रायल मेथड से बैलेंस करेंगे। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि सल्फर और नाइट्रोजन तो बैलेंस है, लेकिन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अनबैलेंस है। पहले हाइड्रोजन को बैलेंस करते हैं। लेफ्ट में हाइड्रोजन एक है और राइट में हाइड्रोजन चार, मतलब हमें यहाँ पे चार लिखना होगा ताकि हाइड्रोजन बैलेंस हो जाए। चार लिखते ही हाइड्रोजन तो बैलेंस हो गया, लेकिन नाइट्रोजन महाराज अनबैलेंस हो गए, इसलिए अब हमें यहाँ पे भी चार लिखना होगा। इस स्टेज पे सल्फर, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन तीनों बैलेंस है। अब बारी है ऑक्सीजन की। लेफ्ट में है बारह और राइट में है तेरह, मतलब यहाँ पे चार लिखने से हम ऑक्सीजन को बैलेंस नहीं कर सकते। तो अब हम यहाँ पे पाँच लिखकर ट्राई करते हैं। जैसे ही हम पाँच लिखते हैं ऑक्सीजन के साथ साथ हमें एक बार फिर से हाइड्रोजन और नाइट्रोजन को भी चेक करना पड़ेगा। लेफ्ट में हाइड्रोजन पाँच और राइट में चार, मतलब पाँच से भी हम इक्वेशन को बैलेंस नहीं कर सकते because of odd even number. तो अब हम यहाँ पे छह लिखकर ट्राई करते हैं। जैसे ही हम छह लिखते हैं, लेफ्ट साइड में हाइड्रोजन छह, नाइट्रोजन छह और ऑक्सीजन अठारह है। अब राइट साइड के हाइड्रोजन को छह बनाने के लिए हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज है। या तो हम दो को यहाँ लिखे या फिर यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे दो लिखने से सल्फर भी डिस्टर्ब होगा, इसलिए हम दो को यही लिखेंगे। इससे हाइड्रोजन इजीली बैलेंस हो गया। अब राइट साइड के नाइट्रोजन को बैलेंस करने के लिए हम यहाँ पे छह लिखेंगे। हाइड्रोजन और नाइट्रोजन को बैलेंस करते ही हमारा ऑक्सीजन भी ऑटोमेटिक बैलेंस हो गया। एक बार चेक करते हैं बच्चों, एक सल्फर लेफ्ट में और एक सल्फर राइट में, छह नाइट्रोजन लेफ्ट में और छह नाइट्रोजन राइट में, छह हाइड्रोजन लेफ्ट में और छह हाइड्रोजन राइट में, अठारह ऑक्सीजन लेफ्ट में और अठारह ऑक्सीजन राइट में। तो यह है हमारी final balanced equation. S plus six H N O three gives H two S O four plus six N O two plus two H two O. बच्चों, यह है आज की लास्ट इक्वेशन।
इस इक्वेशन को हम खुद से सॉल्व करेंगे मैडम।
ठीक है बच्चों, मिलते हैं फिर अगली क्लास में।
और यहाँ पे इक्वेशंस बैलेंस हो गई है। उम्मीद है आप सबको आज का हमारा ये लाइव टेलीकास्ट पसंद आया होगा। मिलते हैं फिर ऐसी ही और खबरों के साथ।